हेलू, नमस्ते, अस्सलाम वालेकों सयारीकार, राम राम, क्या हाल चाल मेरे भाई, लोग त्यार गाईस, आज इस वडिडियो में में रियक्षिन करने जा रहा हूँ लो कंड़ी между नान‍ most always color टीक है एन अलिज्चनावर भी भाट दीन हो गय है töो 20kal को सब्सक्राइब हुआ है 1441 हिज्रीmom बाहुत रिक्वेस्ट आधि यह विड़ों को जलती मिंगत लखाने ह्जा lucky गरीब बाबा मैं सेयद हाँ ऐो मेरा गरीब बाबा ना दफन मिला ना दफन हुआ मेरा बाबा प्यासा मार दिया ऐो मेरा गरीब बाबा ना दफन मिला ना दफन हुआ मेरा बाबा प्यासा मार दिया ऐो मेरा गरीब बाबा ऐो मेरा गरीब बाबा बाजार शाम का मज्मा था सजाद गरीब का नोहा था क्यों बागी बागी कहते हो क्या जुर्म था मेरे बाबा का सजदे में नमाजी कटल किया मेरा बाबा का साव मार दिया ऐो मेरा गरीब बाबा ना दिर्फन में खा ना दिर्फन हुआ मेरा बाबा बासा मार दिया ऐो मेरा गरीब बाबा मेरा बाबा शान रसूल अल्ला मेरा बाबा जान मदीना था चौदा बारा और पांच में भी बेशक अनमोल नगीना था सादात के दिल को चाक किया मेरा बाबा का साव मार दिया ऐो मेरा गरीब बाबा ना दिर्फन में खा ना दिर्फन हुआ मेरा बाबा का साव मार दिया ऐो मेरा गरीब बाबा ऐो मेरा गरीब बाबा मेरा बाबा पाक नमाजी था अल्ला हब जिस से राजी था मेरा बाबा ऐसा खारी था कुरान भी जिसका हामी था सजदे में इस पर सुलम किया मेरा बाबा का साव मार दिया ऐो मेरा गरीब बाबा ऐो मेरा गरीब बाबा ना दिर्फन में खा ना दिर्फन हुआ मेरा बाबा का साव मार दिया पहले तो प्यार से खत लिखके दो के से बुलाया बाबा को फिर कर बबला के सहरा में कितना है सताया बाबा को महमान बढ़ा कर रूट लिया महमान बढ़ा कर रूट लिया मेरा बाबा बासाओ मार दिया एयो मेरा गरीब बाबा ना खुर्फन में का ना खुर्फन हुआ मेरा बाबा बासाओ मार दिया एयो मेरा गरीब बाबा एयो मेरा गरीब बाबा बतलाओ क्या मेरा बाबा एक कफन कभी हकदार न था बतलाओ क्या मेरा बाबा नाना का फिरसादार न था लाखों ने उसको गेर लिया मेरा बाबा प्यासा मार दिया ना गुफन में आ ना गुफन हुआ मेरा बाबा साओ मार दिया ने उमेरा गरीब बाबा यो मेरा गरीब बाबा ना कफन मिला ना दफन किया तो सबसे पहले तो वीडियो को बहुत सा प्रेजेंट करा गया फुल वीडियो बहुत सी प्रेजेंट करीगी है लाइक एक तरह से कहा जाए तो जो बैगराण अगर तुम देख रहेंगे तो आइटिंग मेरे साब से जो कर्बला में जो सीन हुआ ना तो उससे बनाया गया लाइक कर्बला में जो भी हो गया सब कुछ तभाई सी मजगी उसके बाद जो वहां पे एक टेंट बगरे दिखरे पड़े लगे वह मैं वबाजों में थो छोटी सीक आग की चिंकारी जिल रही है तो वीडियो में बैगराण है फुरू ही दिखा जा रहा है और नोहा जो पढ़ रहे कह सकते इमाम सजाद अले इसलाम पेकॉस जो उनके बेटे जो बचे थी लास्ट में जो बेटे बचे थ उनके साथ लाइक वो कौन थे और उनके साथ क्या क्या हो गया क्या वो एक कफण की भी हकदार नहीं थी वह सिर्फ यजीरी एकडम जिसे कहते हैं यह जीद की मतलब यजीद की सरकार वही गलत हो या फिर आई तिंग वहां की पब्लिक सही होगी लेकिन यह जीद की जो बाते हैं उससे एक तरह से कहसे हैं कि वो उस तरह की बन गई हो गलत पड़त सीखाया होगा यह जीद ने तो होसता है तो उसके बात का उसी ने वो सी सब कुछ बता रहे है कि यह हुआ हमारे साथ है एक कफन भी आइघ्या गेड़ आंगे निक्रा लीप यह गयाता पानी थक को घ। प्रिटा करत कि नंगे नोहा करता है लेट है ऐसा अभी तक के मेरी इसाब से लाइक पूरे वर्ल में आइधिंग पता नहीं मेरी साब से निमर वन बे वही नहाँ है के ना पड़ेगा अलीजी अलीज नावर तो एक रिकॉर्ड एक है सुकते हो येस बहुत अच्छा नहीं मुझे बहुत पसंदा है ठीक है तो आप तुमको मेरे वीडियो पसंदा है पसना है तो प्लीज लाइक करें शेयर करें और प्लीज बैगराउंड में जो वाई जारी थोड़ा से एक नूर करतो विकॉर्ज अभी सुबे करना है मैं था तो येस मि है मेरा गरीब बाबा ना गुफन में का ना गुफन हूआ इस मेरे बाबासाओ मार दिआ एँर मेरा गरीब बाबा